आपका हमारे चैनल पे बहुत बहुत सौबत है दस्तों मैं आज आपके लिए फिर से एक नया वीडियो ले के आई हूँ है ये वीडियो है मेरा सूजी से बने से हलुआ बनाने की इसके लिए मैंने ये एक कटोरी सूजी लिए लिए और ये चार चम्मच किश्मिश लिए थोड़े से बादाम लिए है और थोड़े से गाजू लिए दो से तीन चम्मच टेबल स्विन घी डालकर मैंने इस तरीके से पैन पर गैफ पर पैन चड़ा दिया है हमने ये सूजी इसके अंदर ये सूजी इसके अंदर मैंने डाल दी है मैं इसको मेडियम टू लो फ्रेम पर बोन कर रेडिक करूंगी हल्की गुलाबी होने तक मुझे सूजी जादा नहीं दूनिये ये हलुआ मैं आज बंडारा स्वेल बनाने की रस्ति आपके साथ शेयर करने जाएं और हाँ दोस्तों ये हलुआ मैं सुगर सिरफ में बनाकर त्यार कर दिया ये दे देखिया मेरी सूजी ऩे कलर बद़ना शुरू कर दिया है अब मैंने ये पथि ले द Ni एक गहसे पर मैंने एक बगोना चाड़ाया और इसके लिए मैंने ये ग्लास पानी लिया है, ये देखने मैंने जैसके भगोना चड़ाया था, उसके अंदर मैंने एक ग्लास पानी डाल लिया, अब मेरी सूजी भी भूनकर रेडी हो रही है, अब इसके अंदर मैं चीनी डाल दूंगी, जो ये भगोने में मैंने पानी गरम करने चड़ाया था, इसमें जो मैंने चीनी निकालका रख जेए, वह भी मैं इसके अंदर डाल दूंगी, यह देखिए मैंने चीनी डाल दिये, जब मेरी चीनी घुल कर रेडी हो जाएगी, यह देखिए मेरी सूजी भून कर रेडी हो गई और यह मेरे पानी में भी उबाला गया है, सब चीनी मेरी अच्छे सी घुल कर रेडी हो गई है, अब यह सूजी मैं इसकी अंदर डाल भून पानी पका के रखा है उसको भी मैंने डाल दिया अब मैं गैस की फ्रेम फिर से ओन कर दूंगी और जो यह मैंने काजू बदाम लेकर रखे थी मैंने थोड़े से काजू इस तरीके से इमामजिस्ते में डालकर कूटके रेडी किया और थोड़े यह किस्मिस और यह थोड़े से काजू बदाम मैंने काटकर रेडी की है काजू बदाम रखे थे वह मैंने इसके अंदर डाल दिये है इसको मैं अच्छे से चला दूंगी और ऊपर से आधा चम्मत देशीगी डालूंगी इसमें एक अच्छी सी साइन लाने के लिए यह देखिए फ्रेंट्स मेरा हलुआ कितनी अच्छा और कितनी जल्दी बनकर रेडी हुआ है सारी जीजो को अच्छे से चलाकर किश्मिज भी मैं इसके अंदर डाल दूंगी उसको भी मैं अच्छे से चला दूंगी यह देखिए फ्रेंट्स सारी जीजो को अच्छे से चला दिया है मैंने यह देखिए दोस्तों मेरे सूजी से बने हलुआ जो मैंने बनाया है उसका कितना अच्छा कलार आया है अब मैं इसको प्लेट में रिवोड करके आपको दिखाती है दोस्तों यह देखिए दोस्तों मेरा सूजी का हलुआ बनकर रेडी हो गया है दोस्तों यकीन मानिए यह हल्वा बनाना जितना आसान है उतना ही ज्यादा ही तेस्ती है आप भी इस तरीके से सुजी का हल्वा पटापट बनाका रेडी कर सकते हैं दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा और हाँ चैनल पर पहली के बार आएं तो चैनल को सुस्क्राइब करिएगा मिलती है कैसे अच्छे से नए वीडियो के साथ